Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की जो रेसिपी है वो बच्चों की आइज़ हेल्थ, Bones हेल्थ और Brain हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसके अलावा इसमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन और फाइबर होता है जो बच्चों की मसल्स डेवलपमेंट में हेल्प करता है और आसानी से हजम भी हो जाता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक स्टील के कुकर को गर्म कर लिया है। अब इसमें आधा चम्मच गाय का घी ऐड करेंगे। कोशिश करें कि बच्चों के खाने में गाय का घी ही यूज़ करें। जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। जैसे ही जीरा चटक जाएगा, इसमें बहुत थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। आप बच्चों के खाने में हींग ज़रूर ऐड करें, यह डाइजेशन में हेल्प करती है और पेट दर्द में भी आराम दिलाती है। अब एक कली लहसुन की ऐड करेंगे। यह न केवल बच्चों में ब्लड सर्कुलेशन को मेंटेन रखता है, बल्कि बच्चों को सर्दी और छोटे-मोटे इन्फेक्शन से भी बचाता है। एक छोटा टुकड़ा अदरक का ऐड करेंगे। इसको क्रश नहीं किया है, अदरक से बच्चों को होने वाली गैस की प्रॉब्लम से बचाता है। अब हम इसमें आधा कटोरी के करीब हरी मटर के दाने ऐड करेंगे। यहाँ मैंने फ्रेश मटर ली है, आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बच्चों का खाना बना रहे हैं तो कोशिश करें कि फ्रेश मटर का ही यूज़ करें। अब हम इसमें थोड़ा सा ब्रोकली ऐड करेंगे। अगर ब्रोकली नहीं है तो आप आलू या गोभी का भी यूज़ कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। इसमें अब दो चम्मच के करीब चावल ऐड करेंगे, जिसको कि अच्छे से धो लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें एक गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे। पानी हमें थोड़ा ज़्यादा ही रखना है जिससे ये ड्राई ना लगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें बहुत थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो दालचीनी का पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। यह टोटली ऑप्शनल है। अगर बच्चा टेन प्लस मंथ से छोटा है तो ऐड ना करें। अब कुकर का ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटी आने तक पकाएँगे। कुकर में चार सीटी आ चुकी है। अब इसका प्रेशर रिलीज कर देंगे और खोलकर चेक कर लेंगे कि चावल अच्छे से पक गए हैं या नहीं। अगर चावल अच्छे से पक गए हैं तो इसमें जो हमने अदरक का टुकड़ा डाला था उसको निकाल देंगे।
और इसको हम एक स्पून या स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे। अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो आप इसको ग्राइंड करके भी दे सकते हैं। आखिर में आप इसमें थोड़ा सा घी ऐड करके बच्चे को गर्मा गर्म खिलाएं। यह रेसिपी नमकीन पसंद करने वाले बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी और वो इसे बहुत ही टेस्ट लेकर खाएगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।